Bliss 12.10। दोस्तों हमारे पास में यहाँ पे bliss rom का लेटेस्ट अपडेट Poco F1 के लिए जो कि आपको ऑफिशियल मिल जाता है। और इसके अंदर में दोस्तों मैंने जो सभी फ्लैश किया है अपने Poco F1 के अंदर में वैनिला वाला विथ जी ऐप्स। तो इसके साथ साथ आपको जो सारा का सारा डिटेल मैं इस वीडियो के अंदर में बताने वाला हूँ कि किस तरीके से क्या क्या चीज़ें आपको मिलते हैं, क्या क्या चीज़ें जो विजुअल चेंजेज हुए हैं और क्या सब जो है सो अंदर हुड काम किया गया है। तो दोस्तों मैं Shivanshu Suraj tech future आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। इस अपडेट में जो जो चीज़ें फिक्स हुआ है दोस्तों पहले उसकी बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको एक ही साथ में दो फिक्सेस मिल रहे हैं, 12.10 और आपको 12.9 दोनों का फिक्स एक ही साथ में मिल रहा है। इस दोनों अपडेट के साथ में दोस्तों यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, दो चीज़ें मुझे दोस्तों काफ़ी अच्छा लगा। एक जो डी टी डब्ल्यू बहुत ही आई मीन एनोइंग सा होता था, कई दफ़ा वेक नहीं होता था, तो यहाँ पे डबल टैप टू वेक को फिक्स कर दिया गया है, अच्छी बात है। दूसरी बात यहाँ पे दोस्तों कई दफ़ा आपको हो सकता है कि ब्राइटनेस स्लाइडर जो है क्विक सेटिंग पैनल पर नहीं आता था लैंडस्केप मोड में, जी हाँ ये मेरे साथ में भी हुआ था, तो ये चीज़ यहाँ पे फिक्स कर दिया गया। और बाकी आपको यहाँ पे वन प्लस का स्विच इनेबल कर लिया गया, थंब कलर हो गया, एंशन कलर, बाकी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे फिक्स किया गया। लेकिन जो मुझे मेनली जो यहाँ पे लगता है, जैसे एज लाइटिंग उतना ज़्यादा लोग यूज नहीं करते, डिस्प्ले कटआउट मोड जो है फिक्स किया गया, ये अच्छा चीज़ है, और ब्राइटनेस स्लाइडर, ये कुछ चीज़ें जो मुझे अच्छा लगा। बाकी सभी तो आई मीन ज़्यादातर फिक्सेज है ही। इसके अलावा दोस्तों देखिए, जैसे हम क्विक सेटिंग टॉगल्स पर अगर ब्राइटनेस आइकन रखते हैं जो कि आपको काफ़ी अच्छा लगता है इसके bliss rom के, लेकिन यहाँ पे होता क्या था कि कई दफ़ा जब आप इसको लैंडस्केप मोड में लेके जाते हैं, इस तरीके से लैंडस्केप मोड में जाते हैं और तभी आकर आते हैं, तो यहाँ पर आपको जो ब्राइटनेस स्लाइडर नहीं मिलता था। तो अब जो है इस चीज़ों को फिक्स कर दिया, ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा विजुअल चेंजेस के मामले में, यहाँ पे जो फिक्सेज मिले इस रोम के अंदर। यूआई एनिमेशन भी दोस्तों यहाँ पे इंप्रूव कर दिया गया। अभी जो आपको जो भी यूआई मिलता है दोस्तों, यहाँ पे आपको जो एनिमेशन का टाइमिंग है वो बिल्कुल नेग्लिजिबल कर दिया गया। अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो स्नैपीनेस के मामले में बहुत ही स्नैपीनेस है। यहाँ पे आपको जो एनिमेशन के मामले में बहुत ही स्लाइटली एनिमेट दिखने को मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे आपको एनिमेशन अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे वन और टू एनिमेशन का टाइमिंग रखा गया है, जहाँ तक कि मुझे ऐसा फील हो रहा है इस लॉन्च यूज करके। और यहाँ पे अगर मैं लॉन्चर की बात करता हूँ दोस्तों, यहाँ पे आपको मिल जाता है ब्लिस लॉन्चर, जिसके अंदर में आपको बहुत सारे customization देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप जो यहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं, डिफॉल्ट चेंज भी कर सकते हैं, जैसे कि नंबर ऑफ कॉलम हो गया, नंबर ऑफ रो हो गया, डॉक आइकन्स और आइकन्स वगैरह के पैक हो गए, आइकन्स आप पैक भी यहाँ पे डाल सकते हैं। देखिए आइकन पैक, लेकिन आई पैक आइकन पैक में जैसे विच कॉन आइकन जो है ये जैसे थोड़ा सा I mean V icon W H icon जो है ये थोड़ा सा क्रैश कर जाता है ब्लिस I mean जो हमारा ये लॉन्चर है इसको, बाकी सारे I mean जो अच्छा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको डबल टैप टू लॉक आपको मिल जाता है, डबल टैप टू स्लीप मिल जाता है, क्लियर ऑल स्वैप डाउन मिल जाता है। ऐप ड्रॉर में भी आप थोड़े बहुत चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मुझे एक चीज़ लगा, ऐप ड्रॉर के अंदर में जितने भी हमारे पास में आजकल custom rom आ रहा है, जैसे कि हमारा कॉर्वियस ओएस हो गया, या फिर अगर आप बात कर लेते हैं हमारा जो क्वार्ज फोर हो गया, इस सभी रोम के अंदर में दोस्तों तो आपको वहाँ पर एक लॉक भी मिल जाता है, ऐप लॉक, जो कि आपको फेस अनलॉक या फिर फिंगरप्रिंट से काम करता है। बट यहाँ पे अभी भी आपको हाइड के लिए तो ऑप्शन मिल जाता है, आप हाइड करते कर सकते हैं ऐप को, लेकिन उसको लॉक नहीं कर सकते। ये चीज़ें यहाँ पे थोड़ा बहुत आपको देखना पड़ेगा।
नोटिफिकेशन स्टेटस बार की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों तो इस रोम के अंदर आपको स्टेटस बार के लिए डुअल स्टेटस बार का फीचर मिल जाता है, जो कि आपको मैजिस्क मॉड्यूल यूज करना होगा मैजिस्क ऐप के जरिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे अगर नोटिफिकेशन की बात करते हो तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन, अलर्ट नोटिफिकेशन और साइलेंट नोटिफिकेशन डिफरेंट डिफरेंट मिल जाता है। तो उस तरीके से आपको यहाँ पे एंड्रॉइड इलेवन वाला भी थोड़ा सा फील दिया गया, जो कि काफ़ी अच्छा मुझे लगा। यहाँ पे स्लाइटली लुक वाइज जो है एंड्रॉइड इलेवन आपको मिल जाता है और डबल जो डुअल स्टेटस बार है बहुत लोगों को पसंद भी है, बहुत लोगों को नहीं भी पसंद है। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास में जो वॉच मतलब कि जितना हमारा टाइम हुआ है और जो हमारा नोटिफिकेशन है वो आपको उसके नीचे में मिल जाता है देखने को। तो ये भी चीज़ें काफ़ी अच्छा है, मतलब कि अब जो डुअल स्टेटस बार ज़्यादातर हमारे पास में custom rom के अंदर में ऐड किया गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे क्विक टॉगल की अगर मैं बात करता हूँ तो बंच ऑफ क्विक टॉगल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। आप देखेंगे यहाँ पे जितने भी customization के लिए आपको क्विक टॉगल्स मिलते हैं, जैसे कि डॉल्बी ऑडियो भी आपको एडिट किया गया मिल रहा है डायरेक्टली यहाँ पे। इसके अलावा आपको म्यूजिक, डिसेबल एनिमेशन, ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पे डायरेक्ट मिल जाता है। देख सकते हैं डेटा सेवर हो गया, बैटरी सेवर हो गया, कैफीन हो गया, एम्बिएंट डिस्प्ले, ये इस तरीके से आप जैसे यहाँ पे और बहुत सारे सारे के सारे क्विक टॉगल्स को भी आप ऐड कर सकते हैं और या फिर आप अपने मर्जी से यूज वाले ही क्विक टॉगल्स को वहाँ पे रख सकते हैं। ठीक है, अगर मैं बात कर लेता हूँ दोस्तों इस रोम के अंदर में और भी ज़्यादा जैसे क्विक टॉगल से यूज होने वाला, तो जैसे हमारा हो गया स्क्रीन रिकॉर्डर आपको यहाँ पे मिल जाता है वन प्लस वाला स्क्रीन रिकॉर्डर, जिसको आप डायरेक्टली यहाँ पे यूज कर सकते हैं, जो कि आपको सिक्सटी एफ पी एस तक की रिकॉर्डिंग स्क्रीन रिकॉर्ड करके देगा, वो भी इंटरनल ऑडियो के साथ में। यहाँ पे हो गया हमारे पास में डॉल्बी ऑडियो के लिए, तो Dolby audio is always on when you are listening through the speaker. तो स्पीकर जब भी आप यूज करेंगे तो आपको इसका डॉल्बी ऑडियो यहाँ पे यूज होता रहता है। ठीक है, वैसे आप अगर आप जाना चाहते हैं तो डॉल्बी ऑडियो के अंदर में जाके कुछ चीज़ें यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं, जैसे स्मार्ट ऑडियो हो गया, म्यूजिक हो गया, फिल्म हो गया, तो ये आपके ऊपर में डिपेंड करता है। यहाँ पे आप दोस्तों स्पीकर या फिर अगर आप चाहे तो ऑल भी सेटिंग वगैरह रीसेट करके आप अलग भी कर सकते हैं। जैसे अगर आप कोई ऑडियो सोर्स लगाते हैं या फिर अलग से यहाँ पे माइक्रोफोन और three point five M M jack लगाते हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे क्विक टॉगल्स के अंदर में मिल जाता है। बेंचमार्किंग अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे आपको गेमिंग प्रोफाइल पे बेंचमार्क मिलता है four double three single core का और मल्टी कोर का टू वन नाइन फाइव। देखो मल्टी कोर का स्कोर तो मुझे काफ़ी ठीक ठाक लगा, लेकिन सिंगल कोर का स्कोर जो है सो मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है बाकी अदर रोम से। आई मीन जो मैंने अभी तक ट्राई किया। वैसे हालांकि अगर मैं पिछले वाले ब्लिस का भी चेक करूँ तो पिछले वाले ब्लिस का भी मुझे इससे ज़्यादा स्कोर मिला था। वहीं पर अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों कर्नल का, तो कर्नल जो है सो आपको यहाँ पे मिल जाता है, देख सकते हैं हमारा सिल्वर कोर वर्जन सिक्स पॉइंट ओ जो कि लेटेस्ट कर्नल है आपको यहाँ पे मिल जाता है। और सिल्वर कोर कर्नल जो है दोस्तों गेमिंग और बैटरी बैकअप के लिए काफ़ी अच्छा खासा माना जाता है। बट यहाँ पे दोस्तों मुझे गेमिंग के अंदर में कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगा आगे चल के, वो जरूर से आप जानिएगा। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर कोई सी टी एस प्रोफाइल क्लियर मिल जाता है जब आप मैजिस्क ऐप को यूज करते हैं और मैजिस्क को हाइड कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे एक एनोइंग सी बात ये भी मैं आपको बता दूँ, मैजिस्क आप हाइड अगर यूज करते हैं, जैसे जा, जा करके मैजिस्क हाइड पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपका जो है फ़ोन थोड़ा सा मैजिस्क में स्टक कर जाएगा। उसके बाद में आपको क्या करना होगा, रीबूट करना होगा अपने फ़ोन को, देन उसके बाद में वो ठीक हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैजिस्क का हाइड भी आपको काम कर रहा है और मैजिस्क का आपको स्टेटस प्रोफाइल भी क्लियर मिल रहा है, आपको कोई इशू नहीं है। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों अगर मैं डी आर एम इन्फो की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको डी आर एम इन्फो पे भी वाइड वन एल वन का सपोर्ट मिल जाता है इस रोम के अंदर में, तो आपको कोई हैसल नहीं है यहाँ पे नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम को लेकर के भी वॉच करने के लिए वीडियो कंटेंट।
ऑथेंटिकेशन की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों, इस रोम के अंदर आपको ऑथेंटिकेशन मिल जाता है फिंगरप्रिंट, फेस अनलॉक और स्क्रीन अनलॉक। वैसे अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट का, तो दोस्तों यहाँ पे काफ़ी फास्ट मुझे लगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे डबल टैप जैसे करेंगे आपका जो फेस अनलॉक हो जाता है आयर कैमरा यूज करके। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ फिंगरप्रिंट का भी, तो दोस्तों फिंगरप्रिंट भी काफ़ी फास्ट है। आप देखेंगे वन टू एंड थ्री जैसे आपने लगाया हल्का सा स्लाइटली एनिमेटेड वे में यहाँ पे आपको ओपन हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑथेंटिकेशन को लेकर के कोई इशू नहीं है इस रोम के अंदर। में देख सकते हैं यहाँ पे आपको सिक्योरिटी कंसर्न को लेकर के भी आपको कोई इशू नहीं आने वाला। लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच है, फाइंड ऑन डिवाइस है, प्ले प्रोटेक्ट आपको एक्टिवेटेड है और गूगल प्ले सिस्टम अपडेट है, आपको सभी चीज़ें यहाँ पे एक्टिवेटेड मिल जाता है। तो दोस्तों आपको ऑथेंटिकेशन के मामले में इस रोम के अंदर आपको कोई इशू नहीं आने वाला, आप आसानी से इसे आराम से इसको यूज कर सकते हैं as a day to day use के लिए इस रोम को। रोम twicks एंड ट्रिक्स की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों, तो इस रोम के अंदर आपको bunch of tricks and tricks मिल जाते हैं। जितने भी आपको custom rom के अंदर मिलता है उससे ज़्यादा ही यहाँ पे आपको जैसे customization मिलता है देखने को। और दोस्तों इसके बारे में मैंने एक एक करके सभी चीज़ें यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है ऑलरेडी इस वीडियो में, तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। कार्ड में मैं ऐड कर दूंगा bliss rom के बारे में, तो वो वीडियो आप देख लीजिएगा, आपको एक एक करके यहाँ पे दिखा जाएगा, जिसके अंदर आपका स्टेटस बार हो गया, बैटरी हो गया, एंड जो हमारा गेस्चर्स हो गया, जितने भी गेस्चर्स है, क्विक पैल हो गया, और मीन थ्री फिंगर स्क्रीन हो गया, लॉन्ग स्क्रीन हो गया, सभी चीज़ें के बारे में मैंने वहाँ पर एक्सप्लेन किया हुआ है। तो दोस्तों twicks एंड ट्रिक्स के मामले में ये रोम जो काफ़ी अच्छा है एंड आप देख तो वो वीडियो देख सकते हैं, आपको पूरा का पूरा पता चल जाएगा इसके बारे में। हालांकि इस रोम के बारे में मुझे और भी चीज़ें आपको कुछ चीज़ें बताना है, जैसे कि यहाँ पे कुछ चीज़ें मुझे सब अभी भी एनोइंग लग रहा है, वो है दोस्तों यहाँ पे रिसेंट ऐप में जाना। रिसेंट ऐप में आप अगर नीचे मीन जो सबसे स्वाइप डाउन से नीचे जैसे जाएंगे अगर देखिए, तो रिसेंट ऐप में जाने के बाद में आपको होता क्या है कि यहाँ पे एक बार सबसे फर्स्ट ऐप यहाँ पे आने के बाद में वापस से बैक जाता है। वहीं दोस्तों अगर मैं यहाँ से रिसेंट ऐप में जाता हूँ तो कोई इशू नहीं है, बट नीचे से अगर मैं रिसेंट में जाता हूँ तो थोड़ा सा मुझे यहाँ पे इशू देखने को मिलता है, जो कि कहीं ना कहीं मुझे इसे एनोइंग सा लगा, सही बताऊँ। उसके अलावा दोस्तों एक और चीज़ यहाँ पे हेडअप नोटिफिकेशन जो आता है, हेडअप नोटिफिकेशन भी बहुत ही अजीब सा आता है और वो जो सो अपने नोटिफिकेशन जो ऊपर स्टेटस बार है उसको भी थोड़ा सा आई मीन क्या बताऊँ मैं आपको किस तरीके से, थोड़ा सा आपको जब यूज़ करोगे तो आपको लगेगा कि हल्का सा वो एनोइंग कर रहा है आपको, आ, मतलब उतना ज़्यादा इमर्सिव वे नहीं दे रहा है आपको, जैसे उतना ज़्यादा फील नहीं देगा वो जो हेडअप नोटिफिकेशन है इसके अंदर में। वो कैमरा की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों, इस रोम को जब आप फ्लैश करेंगे तो आपको मिलेगा कैमरा गो का सपोर्ट, जो कि गूगल कैम गो काफ़ी अच्छा है, मतलब कि जो हमारे पास में जो स्नैप कैम है उससे तो बेहतर ही है। यहाँ पे आपको जैसे फोटो मिल जाता है, पोर्ट्रेट मोड भी मिल जाता है, आप देख सकते हैं, और वीडियो मोड भी मिल जाता है, जो कि फुल एचडी पे आप वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, एंड आपको जैसे ट्रांसलेट का भी ऑप्शन मिल जाता है। बट दोस्तों अगर आपको ये पसंद नहीं है तो आप जैसे यहाँ पे पिक्सल कैम यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप चाहे तो दोस्तों एन एक्स कैमरा भी आप यूज़ कर सकते हैं। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से एन एक्स कैमरा यहाँ पे आपको सपोर्ट मिलेगा, किस तरीके से फ्लैश करना है और किस तरीके से आपको यूज़ करना है। एन एक्स कैमरा हो गया, व्लॉग मोड हो गया, एंड then आपको सो शॉर्ट वीडियो हो गया, नाइन सिक्सटी एफ पी एस का स्लो मोशन हो गया, ये सभी चीज़ आपको यहाँ पे एन एक्स कैमरा के अंदर में वर्किंग मिल जाएगा। तो वो भी वीडियो आप देख सकते हैं, आपको काफ़ी पसंद आएगा।
बैटरी बैकअप की मैं बात करता हूँ दोस्तों, इस रोम के अंदर आपको बैटरी बैकअप बहुत ही अच्छा मिल जाता है। दोस्तों ये रोम जो है एक डे टू डे पर्सन के लिए, जो जनरल पर्पस के लिए यूज करते हैं रोम को, और एक जिनका जो सो मेनली यूजेज है कि उनको बैटरी बैकअप चाहिए और जो पूरे दिन तक उनको बैटरी बैकअप दे और सोशल मीडिया ऐप वगैरह थोड़ा बहुत यूज करना है, कैमरा वगैरह यूज करना है, तो दोस्तों उसके लिए ये रोम जो सो बेस्ट है। क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं आइडियल ड्रेनिंग बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। ये जो डीप स्लीप मोड में बहुत अच्छे से चला जाता है। अगर मैं बात करता हूँ रात में मैं जब सो गया था दोस्तों, बिल्कुल भी यहाँ पे बैटरी ड्रेन नहीं हुआ है एंड ग्राफ भी आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से इमर्सिव वे में गया हुआ है, कोई भी ऐसा ड्रास्टिक डाउनग्रेड नहीं है आपको, जो रिटार्डेशन बहुत ही स्मूथली गया हुआ है। दोस्तों ये जो आपको रोम बहुत अच्छे से देगा battery backup as a day to day use, but gaming के पर्पज से दोस्तों मेरा थोड़ा सा ओप-, अलग ओपिनियन है। वहीं पे दोस्तों आपको जैसे यहाँ पे मिल जाता है थर्मल प्रोफाइल भी, डिफरेंट डिफरेंट थर्मल प्रोफाइल मिल जाता है। जिस तरीके से आप जैसे कोई भी ऐप को उस हिसाब से आप जैसे थर्मल प्रोफाइल वहाँ पे दे सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो गीक बेंच है, गीक बेंच को मैंने जो गेमिंग थर्मल प्रोफाइल दिया है ताकि वो जो मीन हमें अच्छे से परफॉर्म कर पाए। वैसे अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों यहाँ पे परफॉर्मेंस के, तो इसके अंदर में आपको थोड़ा सा कम परफॉर्मेंस मिलता है as compare to gaming profile. ये मेरा ओपिनियन है इसको लेकर के। ओके तो दोस्तों बैटरी के मामले में ये डे टू डे लाइफ के लिए बहुत अच्छा है। गेमिंग के पर्पज से थोड़ा सा मुझे आई मीन नहीं उतना ज़्यादा पसंद नहीं आ रहा है, क्योंकि गेमिंग के अंदर में आपको दोस्तों कर्नल चेंज कीजिएगा तो ही बेहतर रहेगा। गेमिंग की अगर मैं बात करता हूँ तो रोम के अंदर आपको सो गेमिंग जो है सो ओके मिलता है, बहुत अच्छा नहीं मिलता है। जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है दोस्तों पबजी को लेकर के कि मैंने पबजी सो गेम प्ले किया था बिल्कुल जो हमारा गेमिंग प्रोफाइल है उसके अंदर में, लेकिन स्टिल मुझे सो दो तीन चीज़ें सो आपको बताना है। जैसे कि जो गेम प्ले करते हैं, अगर बहुत लॉन्ग गेम प्ले करते हैं तो उसके अंदर में क्या होता है कि तीन चार फ्रेम ड्रॉप्स मिल जाता है। और वहीं पर एक और चीज़ मैंने देखा है, जैसे ही अगर आप स्क्रीन रिकॉर्ड कर देंगे, मैंने जो गेम प्ले किया था तो वहाँ पर मैं स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा था, जैसे आप वन प्लस वाला जो स्क्रीन रिकॉर्ड इसके अंदर इनबिल्ट दिया गया वो स्क्रीन रिकॉर्डर आप जैसे ही एक्टिवेट करते हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि गेमिंग और ज़्यादा स्लाइटली डाउन हो जाता है। ठीक है, हम मानते हैं कि वहाँ पे गेमिंग थोड़ा सा कम हो जाता है, परफॉर्मेंस थोड़ा कम हो जाता है, लेकिन इतना ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए, जो कि मुझे यहाँ पे forty F P S, I mean fifty two F P S इस तरीके से मिला, तो बहुत ज़्यादा फ्रेम ड्रॉप्स हो रहे थे जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग के मामले में। लेकिन मैंने जब स्क्रीन रिकॉर्डिंग दोबारा से बंद कर दिया तो दोस्तों यहाँ पर मेरा जो ऊपर तो हो गया, मतलब कि गेम प्ले थोड़ा सा इंप्रूव हो गया, लेकिन मुझे अभी भी स्लाइटली उतना ज़्यादा पसंद नहीं आया इस रोम के अंदर में जो गेमिंग है। ठीक है, तो अगर आप गेमिंग पर्पज से ये रोम देख रहे हैं तो दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा मना करने वाला हूँ। अब बेसिकली आप जैसे गेम प्ले कर सकते हैं, बट आप जैसे दूसरा कोई अदर कर्नल के ऊपर में आप देख सकते हैं, जो अदर कर्नल होगा आपको जरूर से अच्छा से गेमिंग प्ले देगा, लेकिन ये सिल्वर कोर कर्नल भी अच्छा गेम प्ले देता है, बट यहाँ पे दोस्तों इस रोम के अंदर मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। टच मामले में ये टच के मामले में अच्छा है, लेकिन जो एफ पी एस के मामले में दोस्तों उतना बढ़िया नहीं है। ये मेरा ओपिनियन है इसको लेकर के गेमिंग के मामले में। मेरा ओपिनियन दोस्तों इस रोम को लेकर कि ये रोम जो सो काफ़ी अच्छा है एक जनरल पर्पस के लिए, general day to day life के यूज के लिए। अगर आप चाहते हैं कि जनरल यूज में हो, जो आपको पूरे दिन आप आराम से निकाल सके, जिसका यूजेज है फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम एंड थोड़ा बहुत फोटो वगैरह खींचना, तो उसके लिए दोस्तों ये रोम जो सो बेस्ट है। बट अगर आप चाहते हैं कि एक पूरे दिन मैं गेम प्ले करूँ और गेमिंग के मामले में आपको जो सो पूरा स्मूथनेस गेमिंग दे, तो दोस्तों नहीं, मैं बिल्कुल भी आपको ये मना कर दूंगा, डिनाई कर दूंगा, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों स्मूथ गेम प्ले उतना ज़्यादा स्मूथ नहीं है जितना ज़्यादा यहाँ पे अदर रोम के अंदर में आ रहा है। या फिर bliss rom का ही मैं पिछला वाला वेरिएंट वर्जन लेता हूँ तो उसके अंदर में मुझे काफ़ी अच्छा खासा गेम प्ले था, यहाँ पे मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। और साथ ही साथ में जैसे आप स्क्रीन रिकॉर्डर अगर ऑन कर लेते हो तो दोस्तों और भी ड्रास्टिक वहाँ पे चेंजेस आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा लैग करने लग जाता है। तो दोस्तों अगर आपको गेम प्ले करना है तो आप जैसे डी एट जी कर्नल हो गया, लॉरन कर्नल हो गया, इन सभी कर्नल के ऊपर में आप ट्राई कर सकते हैं, बट यहाँ पे आपको जैसे उतना ज़्यादा गेम प्ले स्मूथ नहीं मिलेगा सिल्वर कोर के साथ में यहाँ पे। ओके, तो दोस्तों ये था हमारा ओपिनियन इस रोम को लेकर के। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो कर दीजिए लाइक शेयर कमेंट। जी हाँ, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो दोस्तों चैनल को लीजिए सब्सक्राइब। मैं रोजाना आपके लिए नए नए वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों मेरे साथ बने रहने का आपको बहुत बहुत धन्यवाद एंड वंदे मातरम।